हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम H P S S C statistical assistant का previous year question paper discuss करेंगे, जिसमें हम जीके का पोर्शन कवर करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, उपनिषद पुस्तकें हैं तत्वज्ञान, कानून, धर्म या योग। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए तत्वज्ञान। अगर दोस्तों उपनिषदों की संख्या की बात की जाए, इसकी संख्या 108 थी और उपनिषदों को भारतीय दर्शन का पिता भी कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने पाटलिपुत्र को स्थापित किया था? उदयन ने, अशोक ने, बिंबिसार ने या महापद्मानंद ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उदयन ने। उदयन अजातशत्रु का पुत्र था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बौद्ध परिषद आयोजित हुई थी नालंदा में, गया में, राजगृह में या इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी राजगृह। अगर बात की जाए पहली बौद्ध समिति की, यह चार सौ तिरासी ईस्वी में राजगृह में अजातशत्रु के समय हुई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? अवंती वर्मा, नंदीवर्धन, जलोक या बृहदस्थ? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Brihadratha. Next question है, पुहार का संस्थापक कौन था? अगर दोस्तों बात की जाए पुहार की, यह तमिलनाडु राज्य में स्थित एक नगर है जो प्राचीन काल में एक बंदरगाह था। तो दोस्तों इसकी स्थापना की थी ऑप्शन नंबर ए कारिकला ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृच्छकटिका किसके द्वारा लिखा गया था? विक्रमादित्य, शूद्रांक, कल्हण ने या बाणभट्ट ने? तो उसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी शूद्रांक के द्वारा। अगर दोस्तों बात की जाए मृच्छकटिका की, यह एक सांस्कृतिक नाटक था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीर खुसरो किसके दरबारी कवि थे? अकबर के, महमूद गजनवी के, अलाउद्दीन खिलजी के या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Alauddin Khilji के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? भद्राचलम में, चिदम्बरम में, हम्पी में या इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हम्पी में। अगर दोस्तों बात की जाए विरूपाक्ष मंदिर की, यह उड़ीसा राज्य में स्थित है और यह तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्त तुकाराम किस मुगल सम्राट के समकालीन थे? बाबर, अकबर, जहांगीर या औरंगजेब? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जहांगीर के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह का मकबरा कहाँ है? सासाराम में, दिल्ली में, कलिंजर में या सोनार गांव में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सासाराम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे मर, किसे मराठा राजकरण का चाणक्य कहा जाता है? बाजीराव द्वितीय को, बालाजी विश्वनाथ को, नाना फडणवीस को या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी नाना फडणवीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा रणजीत सिंह के वारिस कौन थे? खड़क सिंह, शेर सिंह, हरिहर सिंह मालवा या नैनीहाल सिंह? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A Kharak Singh. Next question है, मद्रास के रियायतवाड़ी व्यवस्था के साथ कौन जुड़ा हुआ था? मालकम, मेटकाल्फे, मुनरो या अल्फस्टीन? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number C Munro. Next question है, निम्न में से किसे भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है? स्वामी दयानंद सरस्वती को, राजा राममोहन राय को, स्वामी विवेकानंद को या स्वामी श्रद्धानंद को? तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Swami Dayanand Saraswati को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1946 में तिभागा आंदोलन कहाँ हुआ था? बिहार में, पंजाब में, गुजरात में या बंगाल में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के साथ नमक सत्याग्रह की अगुवाई किसने की थी? एनी बेसेंट ने, मृदुला साराभाई ने, मुथु लक्ष्मी ने या सरोजनी नायडू ने? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Sarojini Naidu ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में हमारे देश को किस नाम से दर्शाया गया है? इंडिया और भारत, इंडिया और हिंदुस्तान, केवल भारत, इंडिया भारत और हिंदुस्तान। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इंडिया और भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद 25 में शब्द हिंदू में क्या शामिल नहीं है? बौद्ध, जैन, सिख या पारसी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी पारसी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं नियोजित, अनियोजित, कुछ प्रावधानों, कुछ प्रावधान नियोजित हैं या ऑप्शन नंबर डी इसमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी अनियोजित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सभी कार्यकारी अधिकार निहित हैं, प्रधानमंत्री में, राष्ट्रपति में, संसद में या मंत्रिमंडल में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति की विरुद्ध कौन महाभियोग शुरू कर सकता है? केवल लोकसभा, केवल राज्यसभा, संसद का कोई भी सदन या कोई भी विधानसभा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी संसद का कोई भी सदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का वित्त बिल कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? राज्यसभा में, लोकसभा में, विधान परिषद में या विधानसभा में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी लोकसभा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे पहले संपत्ति कर कब शुरू किया गया था? 1948 में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ छिहत्तर में या उन्नीस सौ इक्यानवे में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्तावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब तक भारत के राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा की है? कभी नहीं, केवल एक बार, सिर्फ दो बार या तीन बार? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी तीन बार। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान, दूसरी बार उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान और तीसरी बार उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के कारण राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की गई थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कृषि आय की गणना किसके द्वारा की जाती है? इनपुट विधि के द्वारा, आउटपुट विधि के द्वारा, खर्च विधि के द्वारा या वस्तु प्रवाह विधि के द्वारा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी आउटपुट विधि के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्क रेखा यहाँ से नहीं गुजरती है, भारत, मिस्र, मैक्सिको या ईरान। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D Iran. Next question है, पृथ्वी की ऊपरी सतह में प्रचुर मात्रा में मिलने वाली धातु है मैग्नीशियम, कैल्शियम, लोहा या एल्युमिनियम। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D aluminium. Next question है, विश्व का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए कोटापाक्सी ज्वालामुखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेट विक्टोरियन मरुस्थल स्थित है ऑस्ट्रेलिया में, भारत में, मिस्र में या या उत्तरी अफ्रीका में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी आकार की खाई बनती है हवा से, हिमनद से, भूमिगत जल से या नदी से। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी नदी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिगायो गर्सिया है अरबी समुद्र में, बंगाल की खाड़ी में, हिंद महासागर में या एडन की खाड़ी में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी हिंद महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वेनेजुएला, यूएसए में, ब्राजील में या भारत में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वेनेजुएला में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकांश मौसमी घटनाएं होती हैं स्ट्रेटोस्फीयर में, अयनमंडल में, मेसोस्फीयर मेसोस्फीयर में या ट्रोपोस्फीयर में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी ट्रोपोस्फीयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्दी की साफ रात्रि को पृथ्वी की किस घटना के कारण ठंड होती है? चलन के द्वारा, विकिरण के द्वारा, संवहन के द्वारा या संघनन के द्वारा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी विकिरण के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यापारी हवा सबसे शक्तिशाली डैश के दौरान होती है सर्दियों में, गर्मियों में, वर्षा ऋतु में या पर्णपाती ऋतु में। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी गर्मियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइडराइट किसका अयस्क है? कॉपर का, टीन का, एल्युमिनियम का या लोहे का। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी लोहे का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे ऊंचे स्तर और अच्छी गुणवत्ता वाला कोयला कौन सा है? एंथ्रेसाइट, लिग्नाइट, पीट या बिटुमिनस। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number A anthracite. Next question है, भारत विश्व का किस चीज का सबसे बड़ा उत्पादक है? धान का, गेहूं का, ज्वार का या कपास का।
तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ज्वार का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथुला दर्रा स्थित है सिक्किम में, भूटान में, अरुणाचल प्रदेश में या जम्मू कश्मीर में? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, सिक्किम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में, उन्नीस सौ सत्तर में, उन्नीस सौ बहत्तर में या उन्नीस सौ तिहत्तर में? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ तिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे पहला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ था? महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में या उत्तर प्रदेश में? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल इकाई है प्रकाश की गति की, ध्वनि की तीव्रता की, ऊष्मा की तीव्रता की या इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ध्वनि की तीव्रता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? अल्कोहल, पारा, ईथर या पानी? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुर एक संवेदना है जो आधारित है आवृत्ति पर, एम्पलीट्यूड पर, तरंगदैर्ध्य पर या वेग पर? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आवृत्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव नेत्र में नेत्र पटल का प्रतिबिंब बनता है आभासी और उल्टा, आभासी और सीधा, वास्तविक और सीधा, वास्तविक और उल्टा। तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, वास्तविक और उल्टा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक बल्ब का फिलामेंट बना होता है टंगस्टन से, निक्रोम से, लेड से या एल्युमिनियम से? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, टंगस्टन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन मोनो, मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन के मिश्रण को क्या कहते हैं? उत्पादक गैस, वाटर गैस, प्राकृतिक गैस या इसमें से कोई नहीं? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है option number B, water gas. Next question है, सामान्य कांच है सोडियम और सिलिकेट का, कैल्शियम और सिलिकेट का, कैल्शियम और सोडियम सिलिकेट का या कॉपर सिलिकेट का? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कैल्शियम और सोडियम सिलिकेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध किसकी वजह से खट्टा होता है? प्रोटोजोआ की वजह से, बैक्टीरिया की वजह से, वायरस की वजह से या निमेटोड की वजह से? तो दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बैक्टीरिया की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे का कौन सा भाग अफीम देता है? पत्ते, फल, फूल या जड़? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, फल। इसके बाद आगे करंट अफेयर का पोर्शन हम स्किप कर लेते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मनु का मंदिर है, कुल्लू में, मनाली में, सराहन में या महान में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number D, option number B Manali में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्षेत्र को शहद और दूध की घाटी के नाम से जाना जाता है? कुल्लू घाटी को, चंबा घाटी को, स्पीति घाटी को या दून घाटी को? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चंबा घाटी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कस्तूरी मृग फार्म कहाँ स्थित है? लदाना घाट में, समरहिल में, तारा देवी में या कुफरी में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, कुफरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेनी दरा किस जिले में स्थित है? कुल्लू में, मंडी में, सोलन में या चंबा में? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चंबा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रभागा घाटी को कहते हैं पट्टन घाटी, लिखती खाई, चंद्र या कोकसर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पट्टन खाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की पहली महिला गवर्नर कौन थी? प्रभा राव, वी एस रमादेवी, लीला सेठ या सरोजनी नायडू? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है option number B, V S Ramadevi. तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।